बलोदा बजार में पुलिस की लापरवाही का एक बड़ा मामला सामने आया है हाउसिंग बोर्ड कलोनी में अतिक्रमन को लेकर लाठियां चल रही है यह सब बीच सडक में हो रहा था गोर करने वाली बात यहां यह है कि इस हाथसे के बीच डायल 112 के वहन में वहां से पुलिस गुजरी आपको बता दे कि एक और पुलिस विभाग डायल 112 के एक साल पूरे होने पर जशन मना रही थी तो दूसरी और डायल 112 के पुलिस कर्मियों की बड़ी लापरवाही सामने आई है क्योंकि पुलिस कर्मियों ने विवाद को रोकने की कोई जहमत नहीं उठाई आपको बता दें कि आखिर पूरा मामला है क्या यह मामला रायपूर बलोदा बजार मुके मार के विधान सबाथाना के दोंदे खुर्ध हाउसिंग बोर्ड कलोनिका है जहां अतिक्रमन का विरोध करना ग्रामीन युवाओं को भारी पड़ गया वीडियो में भी साफ दिखाई दे रहा है कि किस सरह दो पक्षों में मार पीट की जा रही है अतिक्रमन कर रहे लोग इस तरह से हातों में दंडा लेकर बाहर निकल रहे हैं जैसे मानों किसे युद में जा रहे हूं गाओं के बिरोजगार युवा रोजगार करने के लिए दुकानों की मांग कर रहे हैं लेकिन उन्हें जगा ना देकर प्रभावशाली और बाहरी लोगों को दे दिया जा रहा है इस घटना में कई ग्रामीन घायल भी हुए हैं लेकिन पुलिस के कोई भी अधिकारी और पुलिस कर्मी मोके पर नहीं पहुंचे डायल 112 वहां से गुजर गई पर रुकी नहीं बिरोजगार युवा ग्रामीन सूर्य परताब बंजारे और उनके साथी पुलिस के कारवाई से संतुष्ट नहीं है उनका कहना है कि कोलोनी में प्रभावशाली लोग अतिक्रमन कर दुकाने बना रहे हैं जटकी गाओं के गरीब युवा बिरोजगार गुम रहे हैं हम इसले अतिक्रमन का विरोध करने और शांती पूर्वक धंक से मना करने गए थे लेकिन अतिक्रमन करताओं और उनके साथियों ने मारपीट करने को लाठिया निकाली और मारपीट भी की जिसमें ग्रामीन युवा बिरोजगार घायल हो गए यदि समय से पहले स्थानिय प्रशासन इस दिशा में कोई थोस कारवाई करता तो इतनी बड़ी घटना होती ही नहीं इस मामले में विधान सबाताना ASI जगदंबा तिवारी ने बताया कि दोनों पक्षों के किलाफ F.I.R. दर्श की गई है मामले की जांच कर आगे की कारवाई की जाएगी ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए